Very very good evening to all of you. तो dear student, application of differentiation पर हम आ चुके हैं और लास्ट क्लासेस में कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट भी समझाया था आपको मैंने। आइए कुछ क्वेश्चंस के आज प्रैक्टिस करते हैं और जल्दी से इसको कवर करने के बाद कॉस्ट वाले टॉपिक कवर करने के बाद हम रिवेन्यू के टॉपिक पर हम जाएंगे। तो या इसके बाद फिर हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी साथ साथ ही करेंगे इस चैप्टर में, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना बहुत जरूरी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको करने से आपको आइडिया हो जाएगा एग्जैक्टली कि क्वेश्चन एग्जाम में किस तरीके से पूछा जाता है। हाँ जी बच्चे, तो यहां पर आपके पास में क्या पूछ रहा है, द टोटल cost function आपके पास में गिवन है सी एक्स। तो cost function आपके पास में सी एक्स है, आ, मतलब कि सी एक्स मीन्स कि cost function with respect to x variable. तो जो एक्स है वो नंबर ऑफ यूनिट्स को रिप्रेजेंट करेगा आपके पास में। तो आपके पास में ये फाइव एक्स क्यूब, साथ साथ जिसको श्योरिटी है कि वो कर सकते हैं वो करते रहिए, minus zero point zero two x square minus thirty x and plus five thousand. एक बात आप ध्यान रखो बच्चे, क्या चीज किसको रिप्रेजेंट करता है आपको पता होना चाहिए। मैं लिख देता हूं फिर भी इस बात को। देखिए आपके पास में जो यहां पर x है ना, बेसिकली वो आउटपुट लेवल को रिप्रेजेंट कर रहा है। किसको? आउटपुट लेवल को, मींस क्वांटिटी को। ये बताता है कि कितनी क्वांटिटी पर कितना आपका कॉस्ट आएगा। तो कोई भी एक फर्म है अपना एक cost function बना लेती है जिससे उसको आइडिया हो जाए कि कितने यूनिट का प्रोडक्शन करेगा तो कितना कॉस्ट उसको मिल जाए, कितना कॉस्ट उसका आएगा। और यहां पर अगर आप देखते हैं कि आपके पास में जो फाइव थाउजेंड है, ये फाइव थाउजेंड आप देख पा रहे हैं ना, जो किसके साथ में कोई भी वेरिएबल नहीं है, कोई भी अल्फाबेट्स नहीं है, ये बेसिकली किसको रिप्रेजेंट करता है, ये फिक्स्ड कॉस्ट को रिप्रेजेंट करता है। फिक्स कॉस्ट, और फिक्स कॉस्ट का मतलब क्या होता है, आपके फिक्स कॉस्ट आपका होगा। क्लियर है? इसको टोटल, इसको टीएफसी भी बोलेंगे आप। और फिक्स कॉस्ट को छोड़ करके अगर आपके पास में जो बाकी वाला हिस्सा हो गया, फॉर एग्जांपल zero point zero zero five x की power three minus zero point zero two x square minus thirty x, उसको छोड़ के जो बाकी वाला हिस्सा है, ये हिस्सा क्या होगा आपका, ये इसको हम वेरिएबल कॉस्ट बोलेंगे, वेरिएबल कॉस्ट बोलते हैं। क्लियर है? टीवीसी। खैर बेसिक कुछ टर्म्स थे, वो आपको एक cost function को देख करके समझ में आना चाहिए कि क्या चीज किसको रिप्रेजेंट कर रहा है। Thank you Tushar ji, thank you so much. हाँ जी आगे बढ़े।
तो आइए अपने क्वेश्चंस को अब हम अंजाम तक पहुंचाते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट पार्ट क्या कह रहा है इस क्वेश्चन के अंदर कि द एवरेज कॉस्ट आपसे पूछ रहा है। फर्स्ट पार्ट मैं cost function लिख लेता हूं एक बार। cost function क्या है मेरे पास में, zero point zero zero five x cube. Cost function जो है हमारे पास में zero point zero zero five x cube, zero point zero zero five x cube minus zero point zero two x square minus zero point zero two x square minus thirty x plus five thousand minus thirty x. भैया कोई गलती हो तो बता देना, क्योंकि इसी अकॉर्डिंग पूरा क्वेश्चन अब सॉल्व होगा। फाइव थाउजेंड क्लियर है, समझे? तो ये हमारे पास में क्या है, थोड़ा सा ये हो गया, ऊपर जा रहा है, हाँ क्लियर है बच्चे। ये मेरा क्या है, एक cost function है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है आपसे, फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे पूछ रहे है, देखिए क्या पूछ रहा है फर्स्ट क्वेश्चन में हमसे, द एवरेज कॉस्ट। तो सबसे पहले आप देखिएगा एवरेज कॉस्ट बेसिकली कैसे निकलता है, सिर्फ एवरेज कॉस्ट बोला हुआ है, तो मतलब कि टोटल कॉस्ट का एवरेज निकालना है। तो ये होता है आपके पास में total cost divided by quantity. Clear है? तो इसके अकॉर्डिंग अगर आप चलेंगे तो आपके पास में बेसिकली क्या होगा, सी एक्स और क्वांटिटी क्या है इसमें, इसमें क्वांटिटी आपका एक्स है। क्लियर है ना? सी एक्स बाय क्वांटिटी क्या है आपके पास में, क्वांटिटी आपके पास में एक्स है, दिस वन। और अगर आप इसको सॉल्व करेंगे अब यहाँ पर तो आपके पास में zero point zero zero five x cube minus zero point zero two x square and minus thirty x and plus five thousand. और मतलब क्या हुआ आपके पास में, ये cost function divided by x. तो अगर आप एक्स करते हैं दिस वन, और इसका मीनिंग ये होता है बच्चे की सारे की प्लस माइनस है, सारे टर्म्स एक्स से डिवाइड होंगे। तो zero point zero zero five x cube divided by x, इसका मतलब ये होता है सारे terms zero point zero two x square divided by x minus thirty x divided by x and plus five thousand divided by x. अगर आप सॉल्व करते हैं तो ये आपके पास में पावर तीन है, मतलब एक्स तीन बार मल्टीप्लाई हो रहा है, एक बार है, तो आपके पास में क्या आ जाएगा, एक्स की पावर टू।
तो zero point zero zero five x की पावर टू, ये आपका कट जाएगा, तो एक्स दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है तो एक्स एक बार बचेगा, तो जीरो पॉइंट जीरो दो एक्स ये आपके पास में माइनस थर्टी, और यहाँ सॉल्व करेंगे तो आपके पास में five thousand by x. Clear है बच्चे, ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, कोई डाउट? क्लियर है ना? तो ये आपके पास में क्या है, फर्स्ट का आंसर है, दिस वन, ये आपका आंसर है फर्स्ट का। अब क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है यहाँ पर, सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या है बेटा, सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है द मार्जिनल एवरेज कॉस्ट, मतलब कि हमें मार्जिनल, मार्जिनल निकालना है। समझिए इस बात का मतलब क्या है, मार्जिनल हमें निकालना है एवरेज कॉस्ट का। इसका क्या मतलब होता है बच्चे, मार्जिनल का मतलब होता है कि आप उसके चेंजिंग रेट को आप फाइंड करेंगे। अब आपको मार्जिनल का मतलब ये हो गया, इसका मतलब चेंज रेट को फाइंड करने का मतलब हो गया कि जिसका मार्जिनल पूछता है हमें उसका डेरिवेटिव लेना पड़ता है। हमेशा ध्यान रखिए, सौ की एक बात बड़े सिंपल शब्द में बता दिया मैंने। तो मार्जिनल जिस चीज का आपसे कह रहा है उस चीज को पहले पकड़िए और फिर उसका आप डेरिवेटिव ले लीजिए। तो क्या कह रहा है, मार्जिनल एवरेज कॉस्ट। तो मार्जिनल पूछ रहा है आपसे एवरेज कॉस्ट का, तो पहले आपको एवरेज कॉस्ट अपने हाथ में लाना पड़ेगा और उसके बाद आपको इसका डेरिवेटिव करना पड़ेगा। बात समझे? तो यहां पर आपके पास में मार्जिनल एवरेज कॉस्ट क्या आपके पास में पूछ रहा है आपसे, मार्जिनल एवरेज कॉस्ट। अब मार्जिनल एवरेज कॉस्ट में आप जो है जिसको हम बोलेंगे मार्जिनल एवरेज कॉस्ट, तो क्या करना पड़ेगा आपको, आपको जो है, अ, डेरिवेटिव लेना पड़ेगा बेसिकली, किसका, एवरेज कॉस्ट का। क्लियर है? तो यहां पर अगर आप एवरेज कॉस्ट का डेरिवेटिव लेंगे तो क्या होगा आपका, हम्म ठीक है, थोड़ा ज्यादा छोटा हो गया। हम्म हाँ जी बच्चे, तो उसका डेरिवेटिव लेंगे तो आपके पास में क्या आएगा, d upon d x average cost. तो एवरेज कॉस्ट ऑलरेडी हम यहाँ पर फाइंड कर चुके हैं, तो zero point zero zero five x की power two minus zero point zero two x की power two, two x, zero point zero two x और minus thirty and plus five thousand by x, ये है, हमें इसका डेरिवेटिव लेना है। ठीक है बच्चे, इसका हमें क्या करना है, डेरिवेटिव लेना है। अब डेरिवेटिव अगर आप लेते हैं किसका, मार्जिनल एवरेज कॉस्ट निकालने के लिए, तो क्या आपके पास में आ जाएगा ये दस, तीन के बाद आपके पॉइंट है तो पॉइंट तीन डिजिट के बाद ही रहेगा, दिस वन। क्लियर है बच्चे? और ये आपके पास में आ गया एक्स। कोई डाउट किसी बच्चे को? अब यहाँ पर सॉल्व करेंगे हम, तो इसका डेरिवेटिव लेंगे तो एक्स मेरा एलिमिनेट हो जाएगा, तो क्या बचेगा जीरो पॉइंट जीरो टू, और ये कांस्टेंट नंबर है, खत्म हो जाएगा। और ये आप देखिएगा पाँच हज़ार तो पाँच हज़ार है, एक बटा एक्स का डेरिवेटिव क्या होता है minus one upon x square. जब भी वेरिएबल को एक बटा एक्स की पावर टू का डेरिवेटिव क्या होगा माइनस वन अपॉन एक्स की पावर थ्री, पावर वन ऐड हो जाता है, क्लियर है, और साइन आपका चेंज हो जाता है डेरिवेटिव कभी भी लेते हैं तो आप। तो फाइव थाउजेंड तो फाइव थाउजेंड है, माइनस फाइव थाउजेंड तो अपनी जगह कांस्टेंट नंबर है वो रहेगा ही रहेगा, ये क्या, क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, दिस वन। क्लियर है बच्चे, समझे? कोई डाउट? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे, थर्ड द मार्जिनल कॉस्ट। तो मार्जिनल कॉस्ट थर्ड में, हम्म, थर्ड क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है मार्जिनल कॉस्ट मीन्स एमसी। तो मार्जिनल किसी का कॉस्ट का, तो जिसका मार्जिनल पूछता है उसका हम डेरिवेटिव लेते हैं, derivative d upon with respect to x, और किसका, कॉस्ट का। कॉस्ट मतलब कुछ भी नहीं पता कौन सा कॉस्ट, तो टोटल कॉस्ट होता है। तो मार्जिनल कॉस्ट का मतलब है टोटल कॉस्ट का डेरिवेटिव आप लेंगे। क्लियर है बच्चे? अब यहां पर अगर आप निकाल रहे हैं MC equals to this one, derivative d upon d x, किसका लेने वाले हैं आप, डेरिवेटिव लेने वाले हैं आप zero point zero zero five x cube minus zero point zero two x की power two minus thirty x and plus five thousand, इसका आप डेरिवेटिव लेंगे। तो डेरिवेटिव क्या आएगा, एम सी इक्वल्स टू, ये सॉल्व करेंगे आप, पावर यहाँ आ जाएगा ना आपके पास पंद्रह हो जाएगा और एक्स की पावर टू हो जाएगा। पॉइंट आप देखिए कितना पॉइंट है यहाँ पर, एक्स को छोड़िए आप, एक दो तीन के बाद पॉइंट है, तो पॉइंट अभी भी तीन के बाद होगा, एक दो, दिस वन। क्लियर है?
माइनस, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास में चार और दो के बाद पॉइंट था तो अभी भी रहेगा तो एक्स हो जाएगा, और ये माइनस थर्टी दिस वन, तो आपके पास में क्या आ गया, मार्जिनल कॉस्ट आ गया। क्लियर है बच्चे? कोई डाउट है तो बच्चे प्लीज पूछेंगे। कोई डाउट है किसी बच्चे को? हाँ जी, आगे बढ़े। आप भी अपने आंसर कमेंट कर सकते हो तो जो आपने निकाला है। थर्ड द मार्जिनल कॉस्ट आ गया, and fourth the rate of change of marginal cost, क्या फाइंड करना है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, आ जाता है ज्यादातर ये पूछ लेता है आपसे पेपर में। Rate of change of, rate of change of marginal cost, अगर आपको ये फाइंड करना है तो इसके लिए क्या करेंगे आप, इसके लिए आपको सबसे पहले, आ, रेट, जिसका रेट चेंज निकालना है, रेट ऑफ चेंज जिसका निकालना है आपको, कभी भी रेट चेंज निकालना है आपको, जिसका भी निकालना है आपको रेट चेंज जिसका निकालना है उसका डेरिवेटिव लेंगे। तो इसकी कैसे आएगा, डी अपॉन डी एक्स, जिसका भी रेट चेंज निकालना है आपको, मार्जिनल कॉस्ट का रेट चेंज निकालना है तो डेरिवेटिव आप ले लेंगे मार्जिनल कॉस्ट का, समझे, क्लियर है। अब आपके पास है मार्जिनल कॉस्ट क्या है, तो आपके पास है मार्जिनल कॉस्ट है डी अपॉन डी एक्स आएगा, एंड मार्जिनल कॉस्ट क्या है आपके पास में, zero point one, zero point zero one five x square minus zero point zero four x and minus thirty. Marginal cost इसका डेरिवेटिव लेंगे आप, तो डेरिवेटिव क्या आएगा आपके पास में बच्चे, डेरिवेटिव में ये आपके पास में नीचे आएगा तो आपके पास में हो गया ये तीस, तीन का पॉइंट पहले था, तीन के बाद पॉइंट अभी भी होगा, ये x माइनस यहाँ कांस्टेंट नंबर आपके पास में रह जाएगा, x एलिमिनेट और ये दिस वन, तो ये आपके पास में इसका डेरिवेटिव आ गया। क्लियर है, समझ में आया? हाँ जी। The value of x for which MVC equals to AVC. अब आपके पास में जो है डिनोट रिस्पेक्टिवली द, हाँ आप पहले एमवीसी निकालो, मार्जिनल वेरिएबल कॉस्ट निकालना है अब हमें, उसके बाद आप एवरेज वेरिएबल कॉस्ट भी निकालो, और उसके बाद आप क्या करो, उसको इक्वेट करो, और फिर वहां से आप एक्स की वैल्यू निकालो। ये आपसे कह रहा है। चलिए निकालते हैं फिर मार्जिनल कॉस्ट, पहले वही फंक्शन हम लेते हैं, फाइव टू, फंक्शन जरा एक बार लिख दो यार कमेंट बॉक्स में, किताब में से देख, किताब बॉक्स में लिख लेते हैं बार बार कोना के पीछे, पीडीएफ मेरे फोन में भी है।
बुक्स तो नहीं है यहाँ पर। हम्म, चलिए बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन देखें क्या है। अ, इसी में ही अगला क्वेश्चन हमसे पूछ रहा है, cost function दिया हुआ है हमें C X, C X equals to zero point zero zero five x की power three minus zero point zero two x की power two minus thirty x plus five thousand. Clear है बच्चे, समझे? तो ये हमारे पास में क्या है, ये हमारे पास में एक cost function दिया हुआ है और आपसे बोल क्या रहा है, आपसे x की वैल्यू पूछ रहा है। और x की वैल्यू कब निकालनी है आपको, जब आपका M V C equals to A V C. Find the value of x when MVC equals to AVC। ये फिफ्थ क्वेश्चन आपका जो है ये है इसमें। हाँ जी देखिए, सबसे पहले आपके पास में इसमें से आपको क्या निकालना है, आपके पास में एक, अ, वेरिएबल कॉस्ट का मार्जिनल और आपके पास में एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। तो मेरे पास सबसे पहले एवरेज वेरिएबल कॉस्ट क्या है, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट तो कैसे आएगा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का, तो जिसका एवरेज निकालते हैं पहले उसके टोटल को पकड़ते हैं और उसकी क्वांटिटी से डिवाइड करते हैं, दिस वन। तो यहाँ पर मेरे पास में टोटल वेरिएबल कॉस्ट कितना है, तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट की अगर मैं बात करूँ तो zero point zero zero five x cube, ये तो टोटल cost function है, बट इसमें सिर्फ टोटल वेरिएबल कॉस्ट कितना होगा, zero point zero two x square minus thirty x. Fix cost आप छोड़ दो, बाकी सारा टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। क्लियर है बच्चे? और डिवाइडेड बाय क्वांटिटी, तो क्वांटिटी कितनी है यहाँ पर हमारे पास में एक्स है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकाल रहा हूँ ना, तो आपको इस तरीके से निकलेगा। तो average variable cost equals to solve करेंगे तो zero point zero zero five x की पावर टू, क्योंकि डिवाइड ये भी होगा ये भी होगा, तो minus zero point zero two x and minus thirty divide होकर के ये आएगा एवरेज वेरिएबल कॉस्ट आ गया। अब मार्जिनल ऑफ वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है ना, तो मार्जिनल ऑफ वेरिएबल कॉस्ट का मतलब क्या होता है, आपको जो है मार्जिनल वेरिएबल कॉस्ट निकालना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मार्जिनल मतलब आपको डेरिवेटिव लेना है, मार्जिनल डेरिवेटिव लेना है, वेरिएबल कॉस्ट का लेना है। तो वेरिएबल कॉस्ट मतलब टीवीसी, टोटल वेरिएबल कॉस्ट, जिसके आगे कुछ भी क्लियर नहीं है। एवरेज, अगर एवरेज होगा तो मेंशन करेगा, नहीं है तो मतलब टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। क्लियर है बच्चे? मार्जिनल निकालना है वेरिएबल कॉस्ट का, तो वेरिएबल कॉस्ट का मतलब क्या, एवरेज वेरिएबल कॉस्ट है, टोटल वेरिएबल कॉस्ट। एवरेज होगा तो एवरेज मेंशन करेगा, नहीं कर रहा तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। तो आपके पास में मार्जिनल निकालना है मतलब डेरिवेटिव निकालना है वेरिएबल कॉस्ट का। तो अब बस आपके लिए चीजें आसान है। तो डी अपॉन डी एक्स, तो आपके पास में वेरिएबल कॉस्ट कितना है, आपके पास में बच्चे वेरिएबल कॉस्ट आपके पास में जो है टीवीसी आपके पास में रहने वाला है zero point zero zero five x की cube minus zero point zero two x square minus thirty x, ये आपके पास में टोटल वेरिएबल कॉस्ट है। अगर आप इसका डेरिवेटिव लेते हैं तो आपके पास में आ जाएगा zero point zero one five x की power two minus zero point zero four x and minus thirty, this one. अब आप अपने क्या करें, अपने इक्वेशन के अकॉर्डिंग जो आपका क्वेश्चन कह रहे हैं उसको इक्वेट करेंगे। कैसे इक्वेट करेंगे वो देखिए। आपसे क्या कह रहे हैं, M V C equals to A V C. अब आपके पास में मार्जिनल वेरिएबल कॉस्ट कितना आया, एम वी सी, तो आपके पास में आया है zero point zero one five x के square minus zero point zero four x minus thirty M V C. और ए वी सी कितना है आपका, ए वी सी आपके पास में zero point zero zero five x square minus zero point zero two x minus thirty, this one. इसको हम क्या करेंगे, इसको हमें इक्वेट करना है। क्लियर है? अब आपके पास में चाहिए सिंपल चीज़ें आपके पास में हैं कि सबसे पहले ये माइनस तीस से ये माइनस तीस आपका कैंसिल हो गया, ठीक है। अब एक काम करें कि आपके पास में कैलकुलेटर लेंगे, पहले जीरो पॉइंट पंद्रह point zero one five minus ये स्क्वायर वाला का यहाँ माइनस हो जाएगा ना, देखिए कैसे, zero point zero one five x square minus zero point zero zero five x square और इसी तरीके से minus zero point zero four x and minus zero point zero two x होगा या नहीं होगा बताएं जरा। तो बस zero point zero one five point zero one five minus में आप क्या कर देंगे, point double zero five, तो क्या है आपका ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन और x की पावर तो टू रहेगा रहेगा माइनस, सॉल्व करेंगे आप इक्वल्स टू जीरो हो जाएगा, इक्वल्स टू जीरो, क्योंकि मैंने इसको यहाँ लिया तो यहाँ पे क्या कुछ नहीं बचा। अब आपके पास में point zero four minus point zero two, तो क्या आएगा आपके पास में zero point zero two x. आप सॉल्व करेंगे तो zero point zero one x square equals to zero point zero two x. X की वैल्यू निकालनी है मुझे, तो ये एक एक्स एक एक्स कट गया, तो क्या बचा zero point zero one x equals to zero point zero two. Solve करेंगे x equals to zero point zero two upon zero point zero one, point से पॉइंट कट गया, तो क्या बचा x equals to two upon one, तो टू आपका यहाँ पर आंसर रहा एक्स की वैल्यू। समझे या नहीं समझे बच्चे, बताओ जरा, आसान है चीज़ें, मुश्किल नहीं है। क्लियर है? कोई डाउट किसी बच्चे को? डाउट है तो भैया पूछिए। अब जरा एक बार आप क्वेश्चन देख लो तैतीस सेकंड के लिए क्या क्या करा है, सवाल क्या था, और उसके बाद जो है फिर मैं आपको नया क्वेश्चन देता हूं। देख लें पहले इस क्वेश्चन को आप। एक cost function आपके पास में है सी एक्स इक्वल्स टू, अगर आप देखिएगा एक cost function है आपके पास में, और इस cost function में आपका जो कांस्टेंट नंबर है विदाउट एनी वेरिएबल, उसको हम क्या बोलते हैं, टोटल फिक्स कॉस्ट बोलते हैं। और जो वेरिएबल यूज हो रहा होता है उसको हम क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं। और अगर आप फिक्स कॉस्ट को हटा दो, तो मैंने बताया था आपके पास में कि total cost equals to total variable cost plus fix cost. तो अगर फिक्स कॉस्ट अगर आप हटा दोगे तो क्या बचेगा आपके पास में, वेरिएबल कॉस्ट। तो आपके पास में ये वेरिएबल कॉस्ट है। सवाल पहले पूछा आपसे द एवरेज कॉस्ट, तो एवरेज कॉस्ट तो कॉस्ट का एवरेज, जब क्वेश्चन नहीं पता कि कौन सा कॉस्ट की बात कर रहा है तो टोटल कॉस्ट का एवरेज, तो टोटल कॉस्ट को आप पकड़ें और एवरेज निकालने के लिए उसी के यूनिट से उसको डिवाइड कर दें, उसी क्वांटिटी से। उसके बाद मार्जिनल कॉस्ट, तो मार्जिनल कॉस्ट मतलब कि मार्जिनल मतलब होता है डेरिवेटिव लो, किसका, कॉस्ट का, तो मतलब टोटल कॉस्ट का डेरिवेटिव ले लो। आपके पास में the rate change of marginal cost, rate change का मतलब भी होता है डेरिवेटिव लो, किसका, मार्जिनल कॉस्ट का। अब मार्जिनल कॉस्ट कैसे निकालते हैं मालूम पड़ गया, ठीक है ना, मतलब टोटल कॉस्ट का डेरिवेटिव मार्जिनल कॉस्ट, फिर उसका अगेन डेरिवेटिव आपके पास में आ जाएगा total cost. The value of x where the MVC equals to AVC, MVC marginal मतलब डेरिवेटिव लो वेरिएबल कॉस्ट का, कौन सा variable cost, total variable cost. तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट आपके पास से पता है, इसको छोड़ के ये हो गया, इसका आप डेरिवेटिव ले लें मार्जिनल कॉस्ट। एवीसी मतलब एवरेज वेरिएबल कॉस्ट का, कौन सा variable cost, total variable cost को आप उसके क्वांटिटी से डिवाइड कर दो और इक्वेट कर करके अपना आप आंसर सिंप्लीफाई कर लो। क्लियर है? अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास में है बच्चे कि if the total cost function is given by the cost equals to A plus B X plus C x square, where x is the quantity of the output, show that the where the MC and AC are marginal and average cost.
तो आपको ये बताना है एमसी एंड आपका एसी क्या शो कर रहा है, marginal cost and average cost, और आपको ये प्रूफ करना है। बहुत पुराना क्वेश्चन है, बड़ा आसान है, लेकिन आपके पास में ये आपको प्रूफ करना है। ये क्वेश्चन देखते हैं। हम्म, क्या एवरेज कॉस्ट ले सकते हो क्या इसमें से, क्या उसका आप डेरिवेटिव ले सकते हैं, क्या आप मार्जिनल कॉस्ट में से एवरेज कॉस्ट माइनस करके फिर आप उसको क्वांटिटी से आप डिवाइड कर सकते हो? आप एक बार ट्राई कर लो बच्चे, नहीं आएगा तो कोई बात नहीं, मैं हूँ, मैं आपको बता दूँगा। करो बच्चे जरा इस क्वेश्चन को। सर मैं लेट, तो बच्चे कोई बात नहीं, आप, आ, कैलकुलस की क्लास स्टार्टिंग से आप देख लेंगे ना, ज़्यादा क्लास नहीं हुई है, पाँच सात क्लास हुई होंगी अभी कैलकुलस की, उसको स्टार्टिंग से देख लेंगे तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। हाँ जी, देखिएगा क्या करना है आपको इस क्वेश्चन में। If the total cost function is given by the C equals to this, C equals to A plus B X plus C X square, मैं एक्स को ऐसे लिख रहा हूँ स्मॉल में, और आपको क्या निकालना है, डेरिवेटिव ऑफ एवरेज कॉस्ट। चलिए सीधा करते हैं ना, डेरिवेटिव ऑफ एवरेज कॉस्ट निकालते हैं क्या आ रहा है। तो सबसे पहले हम D upon derivative of average cost, average cost कैसे निकलेगा, average cost equals to total cost divided by quantity. तो यहाँ पर टोटल कॉस्ट क्या है मेरे पास में, सी है, और मेरे पास में क्वांटिटी क्या है, इसमें जो वेरिएबल है घूम रहा है वो एक्स है। क्लियर है बच्चे?
सॉल्व करेंगे इसको हम, तो cost function मेरे पास में क्या है, A plus B X plus C X square. यहाँ पर फिक्स कॉस्ट क्या है, ए है, क्योंकि इसके पे एक्स नहीं लग रहा है, वेरिएबल नहीं लग रहा है, वही फिक्स कॉस्ट होता है, अपॉन में क्वांटिटी एक्स। तो सॉल्व करेंगे आप, एवरेज कॉस्ट इक्वल्स टू आपके पास में ए अपॉन एक्स प्लस, इससे एक्स डिवाइड होगा दूसरा बी प्लस सी एक्स, ये आया। अब आप डेरिवेटिव ऑफ क्या लेने जा रहे हैं, डेरिवेटिव ऑफ एवरेज कॉस्ट आप लेने जा रहे हैं, D upon D X. Solve करते हैं डेरिवेटिव ऑफ एवरेज कॉस्ट। आप सॉल्व करेंगे यहाँ पर बच्चे तो एवरेज कॉस्ट का डेरिवेटिव, डेरिवेटिव differentiation, तो आपके पास में ये तो कांस्टेंट नंबर है ए, तो कभी भी एक्स आ जाता तो minus A upon X square हो जाएगा ये, ठीक है ना बच्चे, ध्यान रखना। कभी भी ऐसे लाइक पाँच हजार बटे में एक्स की पावर टू, डेरिवेटिव क्या होगा, और नंबर एज इट इज रहेगा, एक्स के ऊपर पावर ये एक इंक्रीज हो जाएगा, साइन माइनस हो जाएगा, बस इतना ही होता है, ठीक है। तो constant number as it is, इसके ऊपर पावर एक बढ़ जाएगा। बी आपके पास में क्या बचा, बी एक कांस्टेंट नंबर आपके पास में बचा, ठीक है, तो ये तो जीरो हो जाएगा, और यहाँ पर आपके पास में सी एक्स में एक्स हटके आपके पास सी हो जाएगा, दिस वन एवरेज कॉस्ट आ गया, तो डेरिवेटिव ऑफ एवरेज कॉस्ट आपने निकाल लिया। अब बात करते हैं हम किसकी, हाँ जी, तो मैं marginal cost minus average cost की बात कर रहा हूँ। तो पहले मार्जिनल कॉस्ट तो चाहिए मुझे, क्यों? तो मार्जिनल कॉस्ट कैसे निकलता है, मार्जिनल कॉस्ट आपका निकलता है डेरिवेटिव ऑफ किसका, कॉस्ट का। तो आप डेरिवेटिव कॉस्ट का लेते हैं अगर आप डी अपॉन डी एक्स, तो क्या आपके पास में आएगा, cost function आपके पास में है क्या, cost function आपके पास में A plus B X plus C X square upon X, sorry upon X नहीं, तो average cost this one. Clear है बच्चे? अब इसका आप डेरिवेटिव लेंगे तो आपके पास कांस्टेंट नंबर तो जीरो हो जाएगा, ये सिर्फ आपके पास में क्या बचेगा, बी बचेगा, और आपके पास में टू सी एक्स बचेगा आपके पास में। क्लियर है, समझ गए? तो आपके पास में ये मार्जिनल कॉस्ट आ गया। अब क्या कह रहा है आपसे, marginal cost minus average cost. तो चलिए ठीक है भैया, पहले मार्जिनल कॉस्ट ले लेते हैं। अब आपका एवरेज कॉस्ट क्या निकाला था हमने, A upon X plus B plus C X, this one. अब आपको पता है कि जब भी माइनस का साइन ब्रैकेट के अंदर जाता है तो अंदर सबका साइन चेंज कर देता है, minus B and minus C X. अब सॉल्व करेंगे इसको हम, तो हमारे पास में क्या आएगा, बी सबसे पहले आ, ये बी से बी कट गया आपका, और टू में से एक सी एक्स गया तो आपके पास में सिर्फ सी एक्स बचेगा। क्लियर है? और आपके पास में माइनस ए अपॉन एक्स बचेगा। अब क्या करना है हमें, अब हमें क्या करना है, हमें बेसिकली निकालना क्या है, this one divided by quantity. अब मैं क्या निकालने जा रहा हूं, this divided by x, one upon x. तो वन अपॉन एक्स निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा मुझे, एक्स से इसको डिवाइड करना पड़ेगा। तो अगर मैं इसको एक्स से डिवाइड करूंगा, सी एक्स को पहले एक्स से डिवाइड करूंगा तो क्या बचेगा, सी, और इसको एक्स से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास में क्या आएगा, minus a upon x square. Clear है? ठीक है बच्चे, अब देखिएगा क्या आप चेक करो, अपने क्वेश्चन में ही चेक कर लो आप, क्या आपके पास में derivative of average cost this one, और क्या आपके पास है marginal cost minus average cost one upon x, one upon x. बस पैनिक नहीं होना कि आप कैसे कर पाओगे, नहीं, मैं सब कुछ आपको पहले सिखा चुका हूं। सब कुछ का मतलब क्या हुआ, कैलकुलेशन, दिस वन। तो क्या है आपका दिस वन, क्या आपका इक्वल नहीं है क्या, plus c plus c minus a upon x square minus a upon x square. Clear है? समझ गए बच्चे? तो उम्मीद करता हूं कि आपको इस सवाल भी समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो the rate of change of the total cost of a commodity per unit change of the output x called the marginal cost of the commodity if the existing a relation between the C and X in the form a cost function दिया हुआ है, सो की एक बात, prove that the marginal cost falls continuously as the output increase. इसको प्रूफ करना है। तो प्रूफ कैसे करते हैं इसको, सबसे पहले आप क्या करो कि आप पहले मार्जिनल कॉस्ट तो निकाल लो बच्चे। चलिए पहले मार्जिनल कॉस्ट निकालिए आप। एक बार फिर से क्या बताना है बच्चे बताओ, पूरा क्वेश्चन तो फिर से बोलोगे तो बाकी बच्चे प-, दस मिनट से सॉल्व करवा रहा हूं मैं इसको, जहां समझ में नहीं आया वहीं पे आप बोलोगे ये चीज समझ में नहीं आई, कौन सी लाइन समझ में नहीं आई ये बताओ जरा। फिर से तो बच्चे नहीं हो सकता है क्योंकि बच्चे बार बार कमेंट भी करते हैं कि सर सिलेबस का पूरा होगा, सिलेबस का पूरा होगा, सिलेबस का पूरा होगा, तो उसका भी एक प्रेशर अलग तरीके का बच्चे ने बनाया हुआ है, जबकि सिलेबस ऑलरेडी मैं पूरा पूरा सिलेबस डाल चुका हूं आपको आपके कंटेंट में। जो डाउट होगा वो आप डाउट पूछ सकते हो, लाइव क्लास साथ साथ में चला भी रहा हूं। लास्ट पॉइंट, तो लास्ट पॉइंट में देखिए बच्चे एमसी माइनस एसी, तो एमसी माइनस एसी तो आपके पास में ये आया था सी एक्स, क्योंकि टू सी एक्स में से एक सी एक्स चला गया, ये एक हो गया ना, कुछ नहीं है तो कुछ नहीं है तो क्या मानोगे एक, तो टू में से एक गया तो आपके पास में क्या बचेगा एक, तो एक लिखने की जरूरत नहीं है, सी एक्स और ये क्या बचा माइनस ए अपॉन एक्स। ये तो मेरे पास में एम सी माइनस ए सी आया, लेकिन अपॉन में जब एक्स करूंगा तो मतलब कि इसको मुझे एक्स से डिवाइड करने की नीड है, तो एक्स से डिवाइड करूंगा तो ये भी एक्स से डिवाइड होगा, ये भी एक्स से डिवाइड होगा, जब ये डिवाइड होगा तो एक्स एक्स एलिमिनेट हो जाएगा, जब ये डिवाइड होगा तो क्या होगा वन अपॉन में एक्स स्क्वायर। क्लियर है कैसे?
ए अपॉन एक्स को जब मैं एक्स से डिवाइड करूंगा तो क्या होगा, ए अपॉन एक्स, नीचे एक लाकर रेसिप्रोकल करूंगा तो वन अपॉन एक्स, तो ए अपॉन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। इसलिए मैं क्या, मैंने कहा था आप सभी बच्चों को कि बेसिक कैलकुलेशन अगर किसी बच्चे की प्रॉब्लम है तो आप एक बार जाकर के स्टाफ को बोल देंगे, वो आपको कैलकुलेशन की एक वीडियो दे देंगे, पाँच सात आठ दस लेक्चर होगा, उसको कर लीजिए, कैलकुलेशन आपकी अच्छी हो जाएगी। देखिए ना, आप इस चीज़ को मानने के तैयार है ही नहीं कि आपकी गणित कमजोर है। वो सबको नहीं कह रहा मैं, वो बच्चे जिनके पास मैथ्स बैकग्राउंड नहीं था, तो कैलकुलेशन उनका काफ़ी टाइम से हुआ नहीं है, दो साल से तीन साल से, तो इसकी वजह से बहुत नंबर्स पे हाथ नहीं बैठा हुआ, एलसीएम पे हाथ नहीं बैठा हुआ, मल्टीप्लाई पे हाथ नहीं बैठा हुआ, पॉइंट पे हाथ नहीं बैठा हुआ है, रिवीजन में नहीं है। तो धीरे धीरे वो चीज़ें बैठेंगे। पर आप वो कैलकुलेशन क्लास देख लेंगे ना, एक बेसिक कैलकुलेशन, दो बटा तीन जमा एक बटा चार कैसे करते हैं, ये सारी बातें, बोर्ड मास कैसे सॉल्व करते हैं, एक्स की वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, वहाँ चला के प्लस हो गया माइनस हो गया, ये आठ दस वीडियो हैं। अगर आप ये देख लेंगे ना बच्चे, तो आपको यहाँ पर चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। आपको कहाँ मिलेगा ये, आप शिक्षा धाम के आप यूट्यूब चैनल पे नहीं, मैं आपको आपके पेड वाले में ही आपको मैं अवेलेबल करवा दूंगा। हाँ जी बच्चे, चलिए इस क्वेश्चन को करें। पहले मार्जिनल कॉस्ट निकालिए आप। देखो बच्चे कैसे करना है आपको। हाँ जी चलिए मैं करवा देता हूँ। मार्जिनल कॉस्ट कैसे लेंगे, किसी बच्चे का भी आंसर नहीं आया है, कोई बात नहीं, देखिएगा। cost function आपको दिया हुआ है, c equals to, yellow colour में करते हैं, सही चल रहा है वो इसमें। हम्म, c equals to three x bracket x plus seven upon x plus five, this one and plus five, cost function है। मार्जिनल कॉस्ट लेना है मुझे। सबसे पहले आप क्या करो, cost function को थोड़ा ठीक करो। एक कांस्टेंट नंबर एक तरफ, वेरिएबल एक तरफ होना चाहिए। एक्स को अंदर डालेंगे तो क्या हो जाएगा मेरे पास में, जब एक्स को अंदर डालूंगा तो मैं ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर, जब एक्स ब्रैकेट के अंदर जाएगा तो मल्टीप्लाई करेगा सबको, तो ये हो जाएगा आपका seven x upon x plus five. Clear है बच्चे, प्लस फाइव। हाँ जी, मार्जिनल कॉस्ट क्या होता है आप बताएंगे जरा। तो मार्जिनल कॉस्ट होता है आपके पास पे डेरिवेटिव ऑफ टोटल कॉस्ट। तो चलिए फिर आप एमसी निकालने चल रहे हैं, तो आप डेरिवेटिव लेंगे किसका, डी अपॉन डी एक्स। किसका डेरिवेटिव लेने जा रहे हैं आप, टोटल कॉस्ट। टोटल कॉस्ट क्या आपके पास में, three bracket x square plus seven x upon x plus five plus five this one, इसका आप डेरिवेटिव लेंगे। क्लियर है? आप डेरिवेटिव आप किस तरीके से ले सकते हैं? मार्जिनल कॉस्ट सबसे पहले क्या है आपके पास में, फर्स्ट का डेरिवेटिव लेंगे तो कांस्टेंट नंबर तो आपके पास में एज इट इज रहेगा, ठीक है। अंदर चलते हैं, डेरिवेटिव लेंगे तो ये आपके पास दो फंक्शन डिवाइड हो रहा है तो क्वोशेंट रूल लग जाएगा। कैसे? फर्स्ट का डेरिवेटिव होगा, सेकंड सेम रहेगा, माइनस, फिर इसके लिए ब्रैकेट यूज करेंगे। अब फर्स्ट सेम रहेगा आपके पास में और अब आपका सेकंड का डेरिवेटिव होगा और अपॉन में डिनोमिनेटर का होल स्क्वायर होगा और ये प्लस फाइव आपका ऐसे रहेगा। कुछ क्यों रहेगा नहीं रहेगा, three as it is plus five आपके पास में, अगर आप फाइव का, हाँ प्लस फाइव का डेरिवेटिव लेंगे ना दिस वन, तो डेरिवेटिव लेने का मतलब क्या हुआ, थ्री तो एज इट इज, इसका डेरिवेटिव प्लस उसका डेरिवेटिव, यही तो हुआ। जब इसका डेरिवेटिव लेने गए तो क्वोशेंट रूल अप्लाई हुआ क्योंकि आपके पास में डिवाइड हो रहा है ये, तो नोमिनेटर का डेरिवेटिव डिनोमिनेटर सेम, फिर उसके बाद न्यूमरेटर सेम डिनोमिनेटर का डेरिवेटिव माइनस, ये क्वोशेंट रूल पढ़ाया था, आप उसमें जरा देखिएगा एक बार। जो बच्चे बीच में ज्वाइन हुए हैं, बच्चे आप भी अच्छे से जानते हैं, आप बहुत एक्सपीरियंस बच्चे हैं, कोई आप फर्स्ट टाइम एग्जाम्स नहीं दे रहे हैं, आपने पहले बारह चौदह साल आप लोगों ने एग्जाम दिए हुए हैं और आपको ये मालूम है कि बीस से अगर हम कुछ भी पढ़ेंगे तो सास बहू और साजिश का सीरियल भी समझ में नहीं आएगा, फिर भी यहाँ पे आप differentiation पढ़ रहे हैं तो क्लासेस को थोड़ा स्टार्टिंग से देखेंगे तो सबको समझ में आपको आएगा। हाँ, जो स्टार्टिंग से बच्चे देख रहे हैं स्मूथ है उनके लिए क्लासेस। और अभी भी मैं यूट्यूब पे चिल्ला चिल्ला के बार बार कह रहा हूँ, बच्चों को लगता है कि सर बार बार पैसे के लिए आ जाते हैं। मैं बार बार कह रहा हूँ कि जो चीज़ आपने दो महीने बाद भी उतनी कीमत देनी है उसकी आपको दो महीने पहले भी सेम कीमत दोगे तो आप इससे अच्छा क्या है कि आप उसको टाइम पर आप ले लीजिए। हमने प्राइस को इतना कम, अ, इसलिए रखा हुआ है कि आपको कोई पैसे को अरेंजमेंट नहीं करना पड़े आपका, ताकि आप अपने पेरेंट्स को भी ये नहीं बोलें कि भैया हमें पढ़ाई लिखाई के लिए खर्चा दो। मेरा, हमारी फीस वो है कि आप एक दिन जब कॉलेज जाते हैं रेगुलर वाले और कॉलेज से आप आते हैं और एक बार पिज्ज़ा खा लेते हैं, वही हमारी फीस है। आपको पेरेंट्स से पढ़ाई के लिए पैसे मांगने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, नीड नहीं पड़ेगी। और पूरी जिम्मेदारी के साथ आपको पढ़ा रहे हैं कि कोर्स में कहीं आपका कुछ छूट ना जाए। ऐसा नहीं है कि प्राइस कम है तो आप देख लीजिएगा मेरी क्लासेस आप यूट्यूब पे आप देख लें, आप आनंद कुमार यूजीसी नेट कर लीजिएगा, मैं पढ़ा रहा हूँ वहाँ इकोनॉमिक्स पढ़ा रहा हूँ, वहाँ की फीस भी देख लीजिएगा आप। एक बहुत बड़ी कंपनी में प-, काम कर रहा हूँ, पचास हज़ार रुपये फीस है वहाँ पे, आइकॉनिक बैच है। नहीं मैं तो अगर चलिए मैं तो अभी बोल रहा हूँ, बना के बात कर रहा हूँ, मैंने मेरी खुद की फीस नहीं है, कंपनी जो फीस चार्ज कर रही है स्टूडेंट से।
आप इसको आप जरा थोड़ा सा सर्च करिएगा, और मैं कोई आज की बात नहीं कह रहा हूँ, ये बात एक साल दो साल पहले की देखेंगे आप। आप बस यूट्यूब सर्च कर लीजिए, आपको वहां पे देखेंगे स्टार्टिंग में ही फीस स्ट्रक्चर आपका आएगा लिखा हुआ। तो वह जो एफर्ट वहां लगते थे उससे ज्यादा एफर्ट्स मैं ईमानदारी से कह रहा हूं कि मैं यहां पे लगा रहा हूं जितना हो सकता है। और ये भी कोशिश है कि एक बच्चा जो है अपने पिता पर अपने माता को ये नहीं बोले कि भैया फीस दो और आप एक नोट का बंडल लेकर आओ और आप उसको गिन गिन करके दो और मैं गिन कर रखूं ताकि एक दिल पे पत्थर हो। वो यार एक आपका पॉकेट मनी में आपकी आ जाए ताकि आप शुरू से अच्छे से अपनी पढ़ाई कर पाओ। इसके बाद भी अगर पढ़ाई महंगी लगती है तो जाहिर सी बात है कि आपका तो नहीं पता, लेकिन पढ़ाई आपके लायक नहीं है। हाँ जी, ये देखिएगा, एमसी हम यहाँ पर कैलकुलेट कर रहे हैं, तो हमारे पास में जो है डेरिवेटिव लेंगे हम, MC equals to this one, three तो बच्चे ऐसे ही रहेगा, ब्रैकेट, इसका डेरिवेटिव लेंगे तो एक्स स्क्वायर का क्या होगा बच्चे, टू एक्स होगा, और प्लस सेवन एक्स का क्या होगा, सेवन होगा, ठीक है, क्लियर है दिस वन। और यहां पर आपके पास में एक्स प्लस फाइव तो रहेगा ही रहेगा, माइनस पहले ब्रैकेट और अंदर काम करेंगे x square plus seven x, x square plus seven x, इसका डेरिवेटिव लेंगे तो एक्स का वन हो जाएगा और फाइव का जीरो हो जाएगा, और अपॉन में एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर, और वो तो आपका जीरो हो गया, पाँच है ना, क्या हो जाएगा कांस्टेंट नंबर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलिए एम सी इक्वल्स टू, पहले मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, two x into x, two x square plus ten x, ये प्लस सेवन एक्स प्लस पैंतीस minus x square minus seven x, minus का साइन जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा, अपॉन एक्स प्लस फाइव का whole square. M C equals to, आगे सॉल्व करेंगे आप इसको, तो आपके पास में ये तो आपका गया, आपके पास में ये आया x square, two x square में से एक एक्स स्क्वायर गया, प्लस आपके पास में आया टेन एक्स, प्लस आपके पास में आया पैंतीस और अपॉन में आपके पास में आया एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर। इसको मैं एक काम कर सकता हूँ, मुझे एक चीज़ नज़र आ गई है, क्या, टेन एक्स प्लस पैंतीस को मैं पच्चीस कर सकता हूँ और प्लस टेन ये लिख सकता हूँ पैंतीस को। अब बोलोगे सर ये ख्याल आपको कहाँ से आया? बच्चे मुझे साफ नजर आ रहा था कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर अगर खोलूंगा तो ए स्क्वायर मिल जाएगा और प्लस टू ए बी भी मिल जाएगा, क्योंकि टू ए बी करेंगे तो टू ए बी दस एक्स मिल जाएगा, बी स्क्वायर नहीं मिलेगा, पच्चीस नहीं मिलेगा, तो मैं इसलिए पच्चीस इसमें से ले सकता था पैंतीस में से। अब मेरे लिए चीज़ें आसान क्यों हो गई हैं, क्योंकि मेरे पास में ये जो ये आप देख रहे हैं ये एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर हो गया, plus ten upon x plus five का होल स्क्वायर। अब ये प्लस है, दोनों को डिवाइड करेगा ना, तो रिजल्ट क्या रहेगा मेरे पास में, रिजल्ट मेरे पास में रहेगा one plus ten upon x plus five का होल स्क्वायर। अब देखिए क्या होने वाला है, हमें वैसे प्रूफ क्या करना था, हम्म, हाँ जी बच्चे, हमें देखिए प्रूफ क्या करना था, ये आ गया मेरे पास में, ठीक है। मुझे प्रूफ क्या करना है कि prove that the marginal cost falls continuously as the output decrease. जब भी हमें ये चीज प्रूफ करनी होती है, marginal cost falls as output increase, तो ये हमें फॉल्स कभी भी प्रूफ करना होता है, this one ध्यान रखिएगा, आगे भी यूज में आएगा ये। जब भी हमें फॉल्स प्रूफ करना होता है और आउटपुट इंक्रीज, ये चीजें प्रूफ करनी होती है, तो हमें सेकंड डेरिवेटिव लेना पड़ता है। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इसका एक सेकंड डेरिवेटिव लेंगे। समझ में आया आपको, क्लियर है? तो आपके पास में डी टू, आपके पास में मार्जिनल कॉस्ट का डेरिवेटिव लेंगे and D x two, this one. Second derivative इसका अगर आप लेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा, और इसका लेंगे तो आपको मैंने सिखाया है कौन सी, ये तो जीरो हो गया, इसका लेंगे तो आपके पास में क्या होगा टेन। और जब नीचे एक्स आ जाता है तो साइन क्या हो जाता है माइनस का, और जो पावर है वो क्या हो जाएगा आपके पास में एक ऐड हो जाएगा, दो से तीन हो जाएगा this one. लेकिन आप इस बात को समझिएगा कि ये आपके पास में अपॉन में एक्स नहीं है, तो एक्स की जगह कुछ और है, तो उसका फिर हमें दोबारा डेरिवेटिव करना पड़ेगा, इसको चेन रूल कहते हैं। तो दोबारा डेरिवेटिव करेंगे तो क्या आएगा मेरे पास में, एक्स प्लस पाँच का डेरिवेटिव दोबारा करेंगे तो मेरे पास में वन आएगा। क्या कर आपको पता लगा भाई साहब, वन अपॉन एक्स स्क्वायर क्या हो जाता है आपके पास में, डेरिवेटिव लेंगे तो ये वन अपॉन वन तो constant number as it is रहता है, पावर एक बढ़ जाता है और साइन चेंज हो जाता है। तो मैंने इसका तो जीरो हो गया, इसका लूंगा तो ये तो constant number as it is रहेगा, पावर एक बढ़ा दिया, लेकिन ये एक्स थोड़ी है, एक्स की जगह कुछ और आ गया तो उसकी जगह पे हमें क्या करना पड़ता है, उसका जब होल स्क्वायर होता है तो हमें as a as a chain rule उसका दोबारा डेरिवेटिव लेना पड़ता है। चेन रूल आपको मैंने पढ़ाया था। तो अब आप देखिए सेकंड डेरिवेटिव क्या हो गया, लेस देन जीरो हुआ या नहीं हुआ, बताएं जरा इस चीज को। सेकंड डेरिवेटिव क्या हो गया, हमारे पास में derivative of marginal cost d x क्या हो गया, जीरो नेगेटिव हो गया ना, लेस देन जीरो हो गया, तो ये प्रूफ हो गया ऑटोमेटिक कि जैसे ही हम अपना जो है बढ़ाएँगे तो मार्जिनल कॉस्ट क्या हो जाएगा आपका, डिक्रीज होगा। क्लियर है सर? तीन का क्या हुआ, तीन कहाँ पर है बच्चे, तीन कहाँ देखा बच्चा आप, आपने? हम्म, अच्छा जी, बहुत अच्छा सवाल पूछा आपने। तीन का क्या हुआ, तीन का कुछ नहीं हुआ, दिस वन, तीन तो कांस्टेंट नंबर साथ में रहेगा, ठीक है। थ्री दिस वन, इसका हमने क्या करा, डेरिवेटिव कर दिया, ठीक है। और हम्म तीन रहा। लास्ट में बस तीन की वजह से कैलकुलेशन मिस्टेक हो गई है। तीन प्लस तीस अपॉन एक्स प्लस फाइव का होल स्क्वायर, इसका डेरिवेटिव आप लेंगे। हम्म, इसका डेरिवेटिव लेंगे हम दोबारा से, derivative of d upon d x, d two and x two, किसका, मार्जिनल कॉस्ट का सेकंड डेरिवेटिव, ये प्रूफ करने के लिए। तो आप सेकंड डेरिवेटिव लेंगे जीरो और इसका करेंगे तो क्या आएगा, माइनस तीस, ठीक है बच्चे, क्लियर है। और आपके पास में अपॉन एक्स प्लस फाइव की पावर के आपके पास में टू है तो थ्री हो जाएगा। क्लियर है बच्चे, समझे। और एक बार आपको डेरिवेटिव लेना पड़ेगा किसका, this one, x plus five का डेरिवेटिव, तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो बस माइनस में आपका आ गया ना, minus thirty upon x plus five raise to power three, this one. Minus में आने का मतलब क्या हो गया कि आपके पास में ये चीज़ें प्रूफ हो गई हैं, लेस देन जीरो हो गया। क्लियर है बच्चे। Hence the marginal cost falls continuously as the output increase, इसका मतलब ये हुआ। तो ये प्रूफ करने के लिए आपको जिसको प्रूफ करना है उसका दो डेरिवेटिव लेना होता है आपको, तो सेकंड डेरिवेटिव आपका लेस देन जीरो होना चाहिए। क्लियर है। तो नेक्स्ट क्लासेस में अब मैं आगे टॉपिक को कंटिन्यू कर पाऊंगा। तो मिलते हैं बच्चे फिर हम नेक्स्ट क्लासेस में। आ, ये क्वेश्चन होने के बाद हम average revenue and marginal revenue के ऊपर काम करेंगे अगली कक्षा में। नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट हो जाएगा एवरेज रिवेन्यू मार्जिनल रिवेन्यू। देखिए अभी कॉस्ट है, रिवेन्यू है, आ, फिर उसके बाद प्रोडक्शन फंक्शन होगा, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड होगा। ये दो चार टॉपिक आपके हैं जो कि एप्लीकेशन ऑफ, आ, differentiation में आपका आ जाता है। उसके बाद आपका ये टॉपिक बेसिक कैलकुलेशन का आपका फिनिश हो जाएगा, मतलब जल्दी खत्म हो जाएगा आपके पास में। मान के चलिए, मिलते हैं बच्चे फिर नेक्स्ट क्लास में।